हमने लास्ट क्लास में ELECTROCHEMISTRY की डेफिनेशन की थी, कुछ बेसिक टर्म्स किए थे। हमने डिस्कस किया था कि इलेक्ट्रोड्स क्या होते हैं, कैथोड क्या होता है, एनोड क्या होता है। इसके अलावा गैल्वेनिक सेल क्या होता है, सेल का एक बेसिक स्ट्रक्चर रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, सेल को हम रिप्रेजेंट किस तरह से करते हैं, electrolytic cell में एंड इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में क्या अंतर होता है। फर्दर रिडक्शन होता है कैथोड पर, ऑक्सीडेशन होता है एनोड पर, एनोड नेगेटिव होता है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में, कैथोड पॉजिटिव होता है। और डिफरेंस हमने फर्दर किया था कि जो इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टर्स होते हैं एंड electrolytic conductors होते हैं उनमें क्या डिफरेंस है। इसके अलावा एक जो हमने इंपॉर्टेंट बात की थी वो सेल डायग्राम हम कैसे लिखते हैं। सेल डायग्राम लिखना अपने आप में बड़ा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। आज जो अब हम डिस्कस कर रहे हैं ये डिस्कस करेंगे इस बात पर कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हम किसे कहते हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का मतलब क्या होता है एंड स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है and standard hydrogen electrode potential क्या होता है। तीन बातें मैंने बोली, electrode potential, standard electrode potential और इसके अलावा standard hydrogen electrode potential. Hydrogen के लिए हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर पाते हैं। ये तीन बातें मैं आपको आज डिटेल से डिस्कस करूंगा। यही डेटा हम यूज करते हैं, इसके अलावा और भी चीजें डिस्कस की जाएंगी। देखो, लास्ट क्लास में हमने एक बहुत नेचुरल फिनोमिनन डिस्कस किया था जो नेचर में खुद ब खुद होता है, स्पॉन्टेनियस होता है, जिसे हम करा नहीं सकते। उसके कुछ एग्जाम्पल्स देकर के मैंने समझाने की कोशिश की थी। जब हम एक जिंक सल्फेट सोल्यूशन में ZnSO4 का सोल्यूशन लेते हैं और उसमें जिंक स्ट्रिप को डिप करके रख देते हैं, एक स्ट्रिप ली जिंक की, मेटल लिया, मेटल रॉड ली, उससे जिंक सल्फेट सोल्यूशन में डिप करके रख दिया। डिप करके रखने पर एक फिनोमिनन खुद चलना शुरू हो जाता है जिसे हम कराते नहीं, बस हमने तो ये किया कि मेटल लिया, जिंक ही नहीं कोई भी मेटल, इस मेटल का एक सॉल्ट का सोल्यूशन, मेटल का ही सॉल्ट होना चाहिए। अगर ये जिंक लिया है तो ये जिंक सल्फेट होना चाहिए।
अब अगर ये नेचर में रिड्यूसिंग है, जिंक इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी ज्यादा रखता है, तब ये जिंक सल्फेट सॉल्यूशन में जब डिप किया जाएगा तो अपने इलेक्ट्रॉन यहीं छोड़कर यहाँ ये सॉल्यूशन में जिंक आयन बढ़ना शुरू हो जाएँगे। और थोड़ी देर के बाद क्या होगा, थोड़ी देर के बाद यहाँ नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स की संख्या काफी ज्यादा हो जाएगी, नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाएगा। यहाँ जिंक टू पॉजिटिव की संख्या बढ़ गई। भाई पहले तो चार्ज बैलेंस था, मान लो वन मोलर था मेरे पास, ये वन मोलर था तो जिंक टू पॉजिटिव भी वन मोल थे, एसओ फोर भी टू पॉजिटिव नेगेटिव, ये वन मोल थे, दोनों चार्ज बराबर थे। लेकिन एक्स्ट्रा जिंक आने शुरू हो गए। जब जिंक एक्स्ट्रा आने शुरू हो गए तो जिंक की संख्या बढ़नी शुरू हो गई, इलेक्ट्रॉन यहीं रह गए। इस सोल्यूशन पर चार्ज आ गया पॉजिटिव, इस रॉड पर चार्ज आ गया नेगेटिव। हमें इस जिंक की रॉड से या मेटल रॉड से मतलब है। ये एक पोटेंशियल क्रिएट हो गया। अभी मैंने इसको वायर से नहीं जोड़ा। यहाँ नेगेटिव चार्ज एंड सोल्यूशन पर जो पॉजिटिव चार्ज आया है, ये चार्जेस अपोजिट भी हो सकते हैं depending on nature of metal, कि कौन सा मेटल हम ले रहे हैं। मेटल की इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी है उसके मेटल आयन के सॉल्ट के साथ, या इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी है, ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि मेटल कौन सा है। तब हम इस डिफरेंस को, जो पोटेंशियल डिफरेंस एक क्रिएट हुआ है, जो नेगेटिव या पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हुआ है, ये नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो गया यहाँ, किसी और मेटल में हो सकता है ये चार्ज अलग आए। हमने जो एक्सपेरिमेंट किया था उसमें कॉपर यूज किया था। कॉपर की रॉड को अगर हम डिप करते हैं, मेटल इसी के सॉल्ट में लेंगे हम, कॉपर सल्फेट में, सी यू एस ओ फोर में, कॉपर सल्फेट कॉपर जब हम डिप करके रखेंगे तो क्या होगा, अब रिवर्स होगा, यहाँ ये रॉड अब पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगी और यहाँ से कुछ कॉपर यूज हो जाएँगे टू पॉजिटिव, तो सल्फेट ज्यादा हो जाएँगे, सोल्यूशन नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा। एक पोटेंशियल यहाँ क्रिएट हुआ, एक पोटेंशियल यहाँ क्रिएट हुआ, तो पोटेंशियल, लेकिन ये दोनों अलग अलग हुए, डिफरेंस हो गया पोटेंशियल में। इसको बोलेंगे हम कि ये पोटेंशियल डिफरेंस है। इन दो रॉड्स के बीच में जब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाता है इस पोटेंशियल के डिफरेंस को ही हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहते हैं। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल नहीं, सिर्फ इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। कैसे डिफाइन करेंगे हम इसको? जब हम किसी मेटल की रॉड को या प्लेट को उस मेटल के सॉल्ट में डिप करके रखते हैं तो उस मेटल की रॉड पर पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो जाता है और सॉल्यूशन पर उसका अपोजिट चार्ज क्रिएट हो जाएगा। इस चार्ज के डिफरेंस को, पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज जो ये सॉल्यूशन के रेस्पेक्ट में क्रिएट हुआ है, इसको हम बोलते हैं कि ये एक पोटेंशियल क्रिएट हो गया है और मेटल एंड सॉल्यूशन के बीच में पोटेंशियल्स का जो डिफरेंस आया है that is called as electrode potential. ये डेफिनेशन आपको पक्के से आनी चाहिए, हालांकि इसका कम इस्तेमाल होगा, लेकिन इसके बेस पर ही स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है जो आपके काम का है। ये हमारे काम का नहीं है, काम में नहीं आता। ये स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल काम में आएगा, लेकिन हम स्टैंडर्ड पोटेंशियल से ही तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से ही तो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बनाएंगे। अब देखो, हम इसकी पहले डेफिनेशन कर लेते हैं, देख लेते हैं क्या है। When a metal is placed in a solution of its ion, यही मैंने बताया, इट्स आयन मतलब सॉल्ट, जिंक है तो zinc sulphate. The metal acquires either positive और नेगेटिव, उसके नेचर पर डिपेंड करेगा ये कि पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव आएगा। With respect to the solution, solution के रेस्पेक्ट में नेगेटिव आया है तो सॉल्यूशन के रेस्पेक्ट में रिलेटिवली नेगेटिव चार्ज। ये जो डिफरेंस आया सॉल्यूशन एंड मेटल में, जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज का जो डिफरेंस आया है सॉल्यूशन में एंड मेटल रॉड में, इस पोटेंशियल डिफरेंस को हम कहते हैं कि ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। एक्सपेक्टेड ये है कि आपको इसकी डेफिनेशन याद हो, जस्ट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। एग्जाम्पल वही जो हमने डेनियल सेल में किया था। हम जिंक प्लेट को डिप करके रख देते हैं जिंक टू पॉजिटिव सोल्यूशन में, जिंक सल्फेट सोल्यूशन में। जरूरी नहीं है कि सल्फेट ही हो, नाइट्रेट ले लो आप। हमें तो बस जिंक मेटल को जिंक के सॉल्ट में, एक्वस सॉल्ट में जो आयन बना दे ऐसा सॉल्ट चाहिए बस। चाहे जिंक एसिटेट लो आप, चाहे जिंक नाइट्रेट लो, चाहे जिंक सल्फेट लो, बस उसके नेगेटिव चार्ज को गड़बड़ नहीं करनी चाहिए, कुछ रिएक्शन विएक्शन ना कर ले, आयोनाइज हो जाए बस चुपचाप।
सॉल्ट हो मतलब वो zinc zinc two positive, copper copper two positive, silver silver one positive, aluminium aluminium three positive. Metal का मेटल के आयन से पोटेंशियल चेक किया जाएगा। अब वो आएगा कहां से? जो सोल्यूशन लेंगे हम उसका सॉल्ट लेना पड़ेगा। सॉल्ट के नेगेटिव पार्ट से मुझे मतलब नहीं है, चाहे जिंक क्लोराइड ले लो आप, जिंक सल्फेट ले लो, जिंक नाइट्रेट ले लो, जिंक एसिटेट ले लो, लेकिन आयोनिक होना चाहिए, नॉन आयनिक सॉल्ट नहीं चलेगा, वो तो आयनाइज होके आयन ही नहीं बनाएगा। तो ये जो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होता है इसको हम बोलते हैं कि ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है। एक बात तो ये हो गई, बड़ी सिंपल और सीधी सी बात है ये, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं। अब ये तो हमने एक बात बोल दी कि ये एक इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, लेकिन ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तो बहुत सारी चीजों का फंक्शन है। कहने का मेरा मतलब ये है कि ये बहुत सारी चीजों पर डिपेंड करता है। भाई ये इस बात पे तो डिपेंड करेगा ही ना कि मेटल कौन सा ले रहे हो। जिंक को जिंक सल्फेट में डिप करोगे तो मेटल रॉड पर नेगेटिव चार्ज आएगा, कॉपर को कॉपर सल्फेट में डिप करोगे तो मेटल रॉड पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। किसी पर ज्यादा पोटेंशियल क्रिएट होगा ज्यादा नेगेटिव चार्ज आएगा, किसी पर कम पोटेंशियल क्रिएट होगा कम नेगेटिव चार्ज आएगा। किसी की इलेक्ट्रॉन, किसी मेटल की इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी बहुत ज्यादा है, किसी मेटल की इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी कम है। तो ये बहुत सारी बातों पर डिपेंड करता है। उनमें से जो तीन बातें हैं वो बड़ी काम की हैं। ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल डिपेंड करता है नेचर पर मेटल के, या इलेक्ट्रोड बोल दो आप, इलेक्ट्रोड के नेचर पर डिपेंड करेगा। ये डिपेंड करेगा टेम्परेचर जो हमने इस सोल्यूशन का रखा है। ये हमने कॉपर सल्फेट लिया या जिंक सल्फेट लिया, जिंक सल्फेट में डिप करके रख दिया इसको, रॉड को, जिंक को जब मैं डिप करके रख देता हूं जिंक सल्फेट के अंदर, तो टेम्परेचर यहाँ जीरो डिग्री सेल्सियस भी हो सकता है, फाइव फिफ्टी डिग्री भी हो सकता है, वन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस भी हो सकता है। तो टेम्परेचर चेंज होने के साथ साथ ये पोटेंशियल चेंज होगा। एक और बात पर डिपेंड करता है, एक बार आपने सोल्यूशन लिया 0.1 मोलर, एक बार आपने सोल्यूशन लिया 1 मोलर, कॉन्सेंट्रेशन दोनों के अलग-अलग थे। अगर अलग-अलग कॉन्सेंट्रेशन है तब इसका मतलब है कि यहाँ जो पोटेंशियल क्रिएट होगा वो अलग-अलग होगा। तो एक इलेक्ट्रोड के नेचर पर, एक टेम्परेचर पर और एक कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन पर, ये तीन मेन बातें हैं। हम अगर इन तीनों बातों को फिक्स कर दें, मैं क-, कहता हूं कि मैं बस हमेशा जिंक की रॉड लूंगा एक, और उसे जिंक सल्फेट में डिप करूंगा, टेम्परेचर हमेशा रूम टेम्परेचर में लूंगा और कॉन्सेंट्रेशन हमेशा मैं वन मोलर ही यूज करूंगा, कोई दूसरा नहीं यूज करूंगा। तो अब ये वैल्यू जो पोटेंशियल की आएगी ये तो कांस्टेंट हो जाएगी। ये जो कांस्टेंट वैल्यू है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की, जो मेटल के नेचर, टेम्परेचर एंड कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड करती है, ये कांस्टेंट वैल्यू कहलाती है स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। और ये स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ही किसी एक गिवन मेटल के लिए फिक्स वैल्यू होती है। अब एल्यूमिनियम लिया तो उसके लिए एक फिक्स टेम्परेचर, फिक्स कॉन्सेंट्रेशन पर एक वैल्यू आ गई, कॉपर के लिए ये वैल्यू अलग आ जाएगी, एल्यूमिनियम के लिए ये वैल्यू अलग आ जाएगी, और किसी भी मेटल के लिए ये वैल्यू एक फिक्स होगी। ये समझने की बात है। क्या बात मैंने बताई? एक तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो बहुत सारी बातों पर डिपेंड कर रहा है, बहुत सारी बातों पर जब डिपेंड कर रहा है तो हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को स्टैंडर्डाइज करने के लिए कुछ कंडीशन लगा दी कि टेम्परेचर हम फिक्स रखेंगे, कॉन्सेंट्रेशन हम फिक्स रखेंगे। अब मान लो एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। एक क्लास में सपोज करते हैं आपकी ट्वेल्थ क्लास में थर्टी स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ते हैं। अब उनको हमें इवेल्युएट करना है। इवेल्युएट करने का मतलब ये हो गया कि उनको कोई टेस्ट लेना है उनका एग्जाम्पल के लिए, तो टेस्ट बनाया जाएगा। इन थर्टी स्टूडेंट को एक ही टेस्ट दिया जाएगा ना, ऐसा तो नहीं ना स्टूडेंट वन को तो बिल्कुल आसान सा टेस्ट दे दिया, स्टूडेंट थर्टी नंबर का जो स्टूडेंट था इसको जेई एडवांस से भी ऊपर लेवल का पेपर दे दिया, तो ये तो स्टैंडर्डाइज बात नहीं हुई। एक को पेपर लिया एसी में बिठा के, प्रिंसिपल रूम में ठाट से बढ़िया वाला एसी चल रहा है, एक को धूप में बाहर <laughs> बिठा करके गर्मी में पेपर ले रहे हैं। सबके लिए सेम एनवायरनमेंट रहेगा। मींस अगर मैं एक फिक्स मेटल लेता हूं एल्यूमिनियम, तो टेम्परेचर सेम रखा, कॉन्सेंट्रेशन सेम रखा, अब जो वैल्यू आएगी वो स्टैंडर्ड कहलाएगी। अब जो इनके मार्क्स आएंगे सबके वो स्टैंडर्ड इनके अपने ऊपर डिपेंड करेंगे। That means paper सबका सेम, एनवायरनमेंट सबका सेम, इन्विजिलेटर सबके लिए सेम, सारी कंडीशन सेम, ट्वेल्थ क्लास के ही बच्चे, ऐसा नहीं है कोई इसमें मास्टर्स का बच्चा आके बैठ जाएगा पेपर दे देगा वो अपना।
तो अब सारी कंडीशन स्टैंडर्ड करने का मतलब यही होता है किसी चीज को। तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तो बहुत सारी बातों पर, इस किसी के नंबर आना किन बातों पर डिपेंड करता है? पेपर पे डिपेंड करता है, स्टूडेंट पे डिपेंड करता है, हालात जो हैं उस पर डिपेंड करता है, बुक आसपास रखी है कि नहीं, खुली हुई किताब का क्वेश्चन सामने रखा है कि नहीं, इनविजिलेटर है या नहीं है, इस बात पे डिपेंड करता है। पेपर में नंबर आना इस बात पे भी डिपेंड करता है कि हमारे आसपास कौन बैठा है, आगे कौन बैठा है, पीछे कौन बैठा है। तो ये सारी बातें हैं ना जिस पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर सबके लिए सब कंडीशन कांस्टेंट कर दी जाए तब हम बोलेंगे कि ये स्टैंडर्ड कंडीशन है। तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी स्टैंडर्ड होता है। तो ये बातें जो मैंने आपको बताई हैं, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। इनमें तीन मेन फैक्टर्स हैं और ये तीन मेन फैक्टर हैं नेचर ऑफ इलेक्ट्रोड मतलब मेटल, मेटल पर डिपेंड करेगा, concentration of ions in solution इस पर डिपेंड करेगा, टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा। अब हम इसके पहले स्टैंडर्ड पढ़ने से पहले स्टैंडर्डाइज करने में अब थोड़ा इतना आसान नहीं है। अभी हम अगर पोटेंशियल पढ़ेंगे तो ये एक रिलेटिव चलेगा। अब हम अगर एक कोई सेल रखते हैं सोल्यूशन, एक हम फिक्स सेल लेकर के चलते हैं, यहाँ जिंक सल्फेट है और यहाँ जिंक रॉड है, तो ये तो पॉजिटिव हो गया। यहाँ हमने दूसरा रखा, एक, एक कॉपर मेटल लिया और यहाँ मैंने copper two positive copper sulphate solution ले लिया या कॉपर नाइट्रेट सोल्यूशन में डिप कर दिया। ये रॉड नेगेटिव हो गई, सॉरी ये नेगेटिव हो गई, ये रॉड पॉजिटिव हो गई। पोटेंशियल डिफरेंस इसमें आ गया, इसमें पोटेंशियल डिफरेंस आ गया। यहां क्या हुआ, यहां जिंक ने अपने इलेक्ट्रॉन दिए और जिंक यहां आया, यहां हुआ ऑक्सीडेशन। यहां क्या हुआ है, कॉपर टू पॉजिटिव का रिडक्शन, कॉपर टू पॉजिटिव ने इलेक्ट्रॉन ले लिए और इलेक्ट्रॉन लेकर ये कन्वर्ट हो गया कॉपर मेटल में, जो कि डिपॉजिट हो गया यहां पर। यहां रिडक्शन हुआ है। इस बेस पर, रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन के बेस पर हम ये जो हमारा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है इसको हम दो पार्ट में कैटेगराइज करते हैं, एक ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, एक रिडक्शन पोटेंशियल।
Oxidation potential and reduction potential. ये क्या कैटेगराइजेशन मैंने किया? किसी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को हम दो तरह से कैटेगराइज करेंगे। Oxidation potential, tendency of getting oxidised, ये समझने की बात है, अभी मैं इस पर आऊँगा वापस। Reduction potential, tendency of getting reduced, कोई एक कितना आसानी से रिड्यूस हो सकता है। अब अगर मैं कहता हूँ जिंक है, जिंक आसानी से ऑक्सीडाइज हो सकता है, zinc two positive plus two electron. दूसरी बार मैंने equation Z N two positive plus two electron इसकी अपोजिट करके लिख दी, तो ये जेड एन आ जाएगा, जिंक मेटल आ गया। फर्स्ट हो गया ये मेरे पास, ये सेकंड हो गई इक्वेशन। ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट इक्वेशंस हैं। पहली इस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन हो रहा है, सेकंड में रिडक्शन हो रहा है। फर्स्ट जितना आसान होगा, अगर ये इजी है तो सेकंड उतना ही डिफिकल्ट होगा। अगर इससे इलेक्ट्रॉन निकलना आसान है तो वापस इसे इलेक्ट्रॉन लेना मुश्किल होगा। ये दोनों मैग्नीट्यूड एक दूसरे के बराबर होंगे ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन के, लेकिन साइन ऑपोजिट होंगे। इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी अगर बहुत ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी उतनी ही कम होगी, मुश्किल हो जाएगा इलेक्ट्रॉन लेना। जेड एन टू पॉजिटिव के लिए इलेक्ट्रॉन लेना मुश्किल है, क्योंकि इसके लिए जिंक के लिए इलेक्ट्रॉन देना आसान है। तो मैं oxidation potential and reduction potential को एक दूसरे के इक्वल विद नेगेटिव साइन रखता हूँ, मतलब E oxidation, oxidation potential will be equal to E reduction with negative sign, या नेगेटिव आप इधर रख दो। अगर मैं जिंक के लिए ये वैल्यू रखता हूँ, जिंक के लिए इलेक्ट्रॉन देने के लिए मान लो कोई वैल्यू एक्स आ गई, तो इलेक्ट्रॉन लेने के लिए जिंक टू पॉजिटिव के इलेक्ट्रॉन लेने के लिए ये वैल्यू माइनस एक्स आएगी। अपोजिट डायरेक्शन में चलेगा ये सारा कुछ। जितना आसान ये प्लस में जितना जाएगा, अगर ये प्लस ट्वेंटी आ रहा है तो ये माइनस ट्वेंटी जाएगा, उतना ही कम हो जाएगा। ये चेक करनी है बात। अब साइन में फिलहाल मत उलझना, ये साइन फिलहाल हम दोनों तरफ नेगेटिव इधर भी रख दें, माइनस ऑक्सीडेशन माइनस हमें, लेकिन जो वैल्यू अपनी लेकर के चलनी पड़ेगी, एक किसी या तो रिडक्शन के लिए हम मान करके चलेंगे या ऑक्सीडेशन के लिए मान करके चलेंगे।
बाय कन्वेंशन हमने ये मान रखा है कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मैं किसे बोलूँगा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मैं रिडक्शन पोटेंशियल को बोलूँगा। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इलेक्ट्रोड की बात अगर की गई, मान लो ये जिंक रॉड को मैंने डिप किया, अब हमें क्या पता कोई ये मेटल है और ये मेटल है, कोई मेटल पे पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो जाता है, कोई मेटल पे नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो जाता है। तो हम वैल्यूज अगर किसी के लिए रिडक्शन पोटेंशियल, किसी के लिए ऑक्सीडेशन पोटेंशियल रखेंगे तो ये तो नाइंसाफी हो जाएगी, गलत आएगा। तो हम हर एक मेटल के लिए कोई भी मेटल दिया जाएगा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मतलब रिडक्शन पोटेंशियल। हम ऑक्सीडेशन पोटेंशियल अगर लिख करके दिया गया तो जो वैल्यू रिडक्शन पोटेंशियल की होगी उसका हम माइनस करके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लिखेंगे। ये एक काम की बात एक मैंने आपको बता दी। कभी भी जब हम किसी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के लिए, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मतलब अभी वही जो डेफिनेशन में वो नहीं भूलनी है, क्या जब इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज होता है हम किसी मेटल रॉड को सोल्यूशन में, उसके आयन के सोल्यूशन में डिप करके रख देते हैं, तो इस मेटल पर या तो पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज क्रिएट हो जाता है और उसके सोल्यूशन पर अपोजिट चार्ज आ जाएगा। जो ये पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज का डिफरेंस आया है, इसको हम किसी एक गिवन इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल यानी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहते हैं। अब ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल तो दो टाइप के हैं, कभी ये मेटल इलेक्ट्रॉन दे देता है, कभी ये मेटल इलेक्ट्रॉन ले लेता है। तो मैं कौन सी वैल्यू को इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मानूँगा स्टैंडर्ड वे में? तो मैं रिडक्शन पोटेंशियल को इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मानूँगा, जो भी, चाहे उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है या रिडक्शन हो रहा है। यानी मुझे जो भी वैल्यू गिवन है उसे, अगर रिडक्शन पोटेंशियल की ही वैल्यू गिवन है तो बिल्कुल मोस्ट वेलकम, लेकिन अगर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की वैल्यू गिवन है तो मैं माइनस लगाकर अपनी तरफ से पहले इसका रिडक्शन पोटेंशियल बना लूँगा, फिर उसको कहीं न्यूमेरिकल में यूज करूँगा। E oxidation and E reduction एक दूसरे के बिल्कुल बराबर, लेकिन ऑपोजिट साइन के होते हैं, जो मैंने अभी इक्वेशन लिख करके आपको बात बताई है। By convention electrode potential is represented by reduction potential.
ये तो बात रही अभी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की। अब हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पर आते हैं। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की डेफिनेशन मैंने अभी आपको बताई थी थोड़ी देर पहले। जब हम किसी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को, अब मैं आगे फ्यूचर में इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलूँगा तो ब्रैकेट में एक बात अंदर लगी हुई है साथ, मतलब रिडक्शन पोटेंशियल। बात ध्यान रखना। अब अगर मैं कभी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बोलूँगा तो अनलेस ऑक्सीडेशन पोटेंशियल नहीं लिख रखा है स्पेशली, अगर लिख करके दे दिया ऑक्सीडेशन पोटेंशियल फिर तो कोई हमारे हाथ में कुछ है ही नहीं। और अगर इलेक्ट्रोड पोटेंशियल लिखा है तो that means वो रिडक्शन पोटेंशियल मान करके चलोगे, फिर आप उसको ऑक्सीडेशन खुद से नहीं मानोगे, खुद से मानोगे तो रिडक्शन पोटेंशियल मान करके चलोगे। हाँ, अगर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ही लिख करके दिया है फिर आप उसका पहले माइनस साइन लगाकर रिडक्शन पोटेंशियल बनाओगे। तो अब हम आते हैं इसके बाद स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल किसे कहते हैं? वो पोटेंशियल डिफरेंस जो किसी सॉल्यूशन एंड मेटल के बीच में डेवलप होता है। अगर सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन वन मोलैरिटी है एंड जो टेम्परेचर है सॉल्यूशन का वो 25 डिग्री सेल्सियस है, तब हम इसको ये करेंगे बाद में क्वेश्चन, अभी पहले डेफिनेशन कर लेते हैं। तब हम इसको बोलते हैं कि ये standard electrode potential, the potential difference developed between metal and electrode. ये एक सोल्यूशन लिया, जिंक सल्फेट का ही लेता हूं मैं कॉमन, उसको मैं क्या करता हूं, इसको मैं डिप करके रख देता हूं एक किसी सोल्यूशन में। ये जिंक सल्फेट है। अब डेफिनेटली अगर मैंने ये पॉइंट जीरो वन मोलर लिया तो ये अलग पोटेंशियल डिफरेंस आएगा, वन लिया तो अलग आएगा। लेकिन यहाँ मुझे अगर कॉन्सेंट्रेशन वन मोलर दिया गया, मेटल कोई दिया गया, साथ में टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस दिया गया, इन कंडीशंस में अगर हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल चेक करते हैं, that is called as standard electrode potential. बड़ा सिंपल सा है, कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं है। अब मेजरमेंट कैसे करेंगे उस पर भी मैं आ रहा हूं। वैल्यू, न्यूमेरिकल वैल्यू कहाँ से आएगी, ये ये कैसे कैलकुलेट कर लेंगे हम, ये भी हो जाएगा, ये कोई बड़ा मुश्किल काम नहीं है। लेकिन पहले डेफिनेशन की बात, डेफिनेशन दिमाग में उतरी हुई होनी चाहिए। ये डेफिनेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आती है बोर्ड में लिखने के लिए आती है, लिखनी आनी चाहिए आपको। लिखनी तभी आएगी जब आप इसे लिखोगे, कई बार लिखोगे तभी आपको लिखनी आएगी।
ठीक हो गई, यहाँ तक एक बात हमें पता चल गई। अब हम इसमें थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। कोई डाउट यहाँ तक किसी को है तो हैंड रेज कर सकते हो, क्योंकि इसके बाद थोड़ा सा टॉपिक चेंज होगा। मींस स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल को हम कैलकुलेट करने का तरीका जानेंगे। ये मैंने क्या बनाया, एक सेटअप बनाया। किस तरीके का सेटअप है ये? किसी एक डेनियल सेल का सेटअप है जिसमें मैंने स्टैंडर्ड कंडीशन में वन मोलर सोल्यूशन लेकर 25 डिग्री सेल्सियस लेकर किसी जिंक रॉड को मैंने डिप करके रख दिया तो ये नेगेटिव हो गई, इसको मैंने एनोड नाम दे दिया, इस पर ऑक्सीडेशन चल रहा है। मैंने कॉपर रॉड को डिप कर दिया कॉपर सल्फेट के वन मोलर सोल्यूशन में, 25 डिग्री सेल्सियस पर ये काम किया, यहाँ रिडक्शन हो रहा है, इस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब मैंने क्या किया, यहाँ काम की बात है, मैंने इन दोनों को एक वायर से जोड़कर यहाँ मेजरमेंट के लिए कोई एक एपरेटस लगा दिया ताकि मुझे ये पता चल जाए सेल का नेट पोटेंशियल डिफरेंस क्या है। ये अब बन गया हाफ सेल ये है, आधा सेल ये है जहाँ ऑक्सीडेशन हो रहा है, आधा सेल ये है जहाँ रिडक्शन हो रहा है। आधे सेल को बचे हुए आधे सेल से जोड़ दिया, दोनों में अंतर है तभी इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होगा। अगर दोनों में कोई अंतर ना होता, दोनों भाई इधर भी मैं जिंक रॉड लेके उसे जिंक सल्फेट में डिप करके रख देता, फिर तार जोड़ता, फिर थोड़ी ना बिजली चल जाती, इलेक्ट्रिसिटी फिर रन नहीं करती। अलग पोटेंशियल डिफरेंस का चाहिए मुझे कोई एक, इससे डिफरेंट हो। अब वो हमने अपने तरीके बना लिए कि इधर मुझे लेफ्ट पे हमेशा ऑक्सीडेशन वाला इलेक्ट्रोड रखना है, राइट पर रिडक्शन वाला रखना है। तो मैं यहाँ पर जब इसको मेजरमेंट करूँगा तो यहाँ कुछ वैल्यू आएगी, ये वैल्यू कुछ ना कुछ आनी चाहिए। एक्स वैल्यू आ गई है, एक्स वोल्ट मेजरमेंट कर लिया मैंने। ये क्या है? ये इन दोनों के इंडिविजुअल इलेक्ट्रोड्स के पोटेंशियल का अंतर है। ये एक्स क्या चीज है? अगर इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ए था, इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बी था, तो नेट सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो डिफरेंस है एक्स, ये एक्स, ये है बी माइनस ए, इनका अंतर, ये भी स्टैंडर्डाइज्ड है, ए माइनस बी नहीं, बी माइनस ए।
ये एक्स जो मैं मान करके चलूंगा कि अंतर है, अब अंतर मैं ए में से बी भी का, भी कर सकता हूं, बी में से ए का भी कर सकता हूं। ये एक्स हमेशा हम जो लेंगे E right minus E left लेंगे। E right minus E left क्या होगा? ई राइट क्या होता है? रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ जहां रिडक्शन हो रहा है कॉपर का, और ई लेफ्ट क्या है? रिडक्शन पोटेंशियल जहां ऑक्सीडेशन हो रहा है, जो भी वैल्यू उसकी आ रही होगी। अब मुझे प्रैक्टिकली क्या पता चल सकता है? प्रैक्टिकली ये अंतर पता चल सकता है सिर्फ, इसकी एक्चुअल वैल्यू क्या है मुझे क्या पता भाई, एक्चुअल वैल्यू तो मुझे पता ही नहीं, इसकी एक्चुअल वैल्यू क्या है तो मुझे क्या पता भाई। लेकिन ये वोल्ट मीटर पे मैं पढ़ सकता हूं, जब इन दोनों को कनेक्ट करके मैं वोल्ट मीटर पे लगा सकता हूं तो ये उसकी सुई जितनी आ गई जीरो से, मान लो ये खिसकते खिसकते यहां पर आ गई सुई, जो भी है इसकी वैल्यू मान लो पॉइंट सेवन फाइव आ गई, सेवन फोर आ गई, सेवन फाइव आ गई वोल्ट, ये अंतर, तो ये अंतर अलग-अलग मेटल्स के लिए अलग-अलग आएगा। यहां हम कॉपर की जगह अगर सिल्वर ले लें तो सुई अलग घूम जाएगी, ये, ये अंतर चेंज हो जाएगा। अब मैं तो नहीं बता सकता कि बी क्या है ए क्या है, मुझे क्या पता भाई। मैं एक्स लिख रहा हूं, एक्स is late five, तो भाई फाइव तो ये टेन और ये फाइव भी हो सकता है, ये फिफ्टीन और ये, अ, टेन भी हो सकता है। फाइव तो बहुत सारे तरीकों से आ सकता है फाइव। अब यहां एक और स्टैंडर्डाइजेशन हम करते हैं, एक और बात अपनी तरफ से मानते हैं। हम क्या करते हैं, एक तरफ तो रखते हैं मेटल और एक तरफ इलेक्ट्रोड ऐसा रखेंगे जिसको हम नाम देंगे स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड। एक तरफ रखेंगे हम कोई भी मेटल जिसका आप स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल चेक करना चाहते हो, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल चेक करना चाहते हो, ई नॉट से जिसे हम रिप्रेजेंट करें। यहां पर हम ऐसा नहीं कि कोई सा भी मेटल मैंने रख दिया, यहां पर हम एक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड रखते हैं और अपनी तरफ से मान लेते हैं कि उसका रिडक्शन पोटेंशियल जीरो है। अब काम बन गया हमारा। मैंने हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो भी कुछ होता होगा अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या होता है।
हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एक रख कर उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल यानी रिडक्शन पोटेंशियल जीरो मान लिया। जीरो मान लिया तो चाहिए ऑक्सीडेशन भी हो, minus zero is equal to zero, उसमें क्या फर्क पड़ेगा, इसीलिए माना है जीरो। अपनी तरफ से ये स्टैंडर्डाइज किया इसे, मान ही लेते ना बहुत सारी चीजें, फिर उसके रेस्पेक्ट में हम रिलेटिवली सारी चीजों को कंपेयर किया करते हैं। अब मैंने अगर इसको जीरो मान लिया, वोल्ट मीटर में मेरी वैल्यू एक्स आ गई, तो मैं क्या लिखूंगा, x is equal to B यानी जीरो माइनस ए, तो ए क्या हो जाएगा, A is equal to minus X हो जाएगा। ये माइनस एक्स मुझे पता है, एक्स मुझे पता है, ए की वैल्यू मैंने निकाल ली। अब मैंने क्या किया दूसरी बार, अब तो काम चल पड़ा, अब मैंने जिंक हटाया, दूसरा मेटल रखा, ये स्टैंडर्ड जीरो ही रखा, इसकी वैल्यू जिंक की निकाली थी जैसे, ऐसे मैंने फिर कॉपर की वैल्यू निकाल ली, ऐसे मैंने ये ये वैल्यू चेंज होती जाएगी, कॉपर के लिए वैल्यू अलग आएगी क्योंकि अंतर तो अलग आएगा ना। फिर ऐसे ही मैंने एल्यूमिनियम की वैल्यू निकाल ली, ऐसे ही मैंने प्लेटिनम की वैल्यू निकाल ली, ऐसे मैंने गोल्ड की वैल्यू निकाल ली, सारे मेटल की वैल्यू निकाल ली। क्या करके, एक इलेक्ट्रोड मैंने स्टैंडर्ड हाइड्रोजन मान कर ये वैल्यू निकाल ली। अब ये वैल्यू यहां जो आती चली गई उससे मैं इन मेटल के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रखता गया। अब मैंने इसको निकाल दिया बीच से बाहर। ये वैल्यू मैं कैलकुलेट कर चुका, मैंने टेबल में लिख रखी है, प्लेटिनम की वैल्यू कैलकुलेट कर चुका मैं, मैंने लिख रखी है। अब इन दोनों का मैं अंतर, प्लेटिनम पता है मुझे, यानी बी पता है मुझे, ए मुझे पता है। अब मैं क्या करूंगा, एक्स कैलकुलेट कर लूंगा। That means दोनों इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का अंतर, जिसको हम ई सेल बोलते हैं, ई सेल हम डिसाइड कर सकते हैं। ई सेल ये डिसाइड करने का तरीका होगा। तो मैं समझता हूं कि ये वाली बात आपको क्लियर होनी चाहिए, ये मेन बात है। एक बार शॉर्ट में दोबारा से देखो, बड़ी तेजी के साथ मैं इसको दोबारा से एक बार बता रहा हूं, इस बार थोड़ा तेज बताऊंगा। मैंने एक इलेक्ट्रोड बनाया अपनी तरफ से, उसमें डिप कर दिया मैंने मेटल को एंड मेटल का कोई सॉल्ट लेकर। यहां मैंने एक अपनी मर्जी का स्पेशल इलेक्ट्रोड रखा जिसका मान लिया इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जीरो। अब इन दोनों को वायर से जोड़ दिया। ये एक वोल्ट मीटर से मैंने रीडिंग ले ली, ये रीडिंग प्रैक्टिकली ली जाएगी, ये मिल गई। ये क्या कहलाता है, ये जो रीडिंग ली जाती है ये पूरे सेल का नेट रिजल्टेंट है, ई सेल मैं बोल दूंगा।
E cell is equal to right वाले इलेक्ट्रोड का जो पोटेंशियल था वो माइनस लेफ्ट वाले इलेक्ट्रोड का जो पोटेंशियल है वो, इन दोनों को मैं अंतर कर दूँगा। अंतर करने पर जो रिजल्ट आएगा, अब ये क्योंकि जीरो मैंने मान रखा है तो ये रीडिंग ये आ गई इसकी, ई सेल निकाल लिया मैंने, तो ई सेल निकला तो मेटल का मुझे पता चल गया। अब पूरे के पूरे अलग-अलग मेटल रख के मैं एक बार मेटल रखूँगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पूरी लिस्ट मैंने बना ली, पाँच मेटल की बना ली, तो अब कोई से दो मेटल लेकर के उनका मैं बिना प्रैक्टिकल किए ई सेल कैलकुलेट कर सकता हूं, या ई सेल गिवन है तो ई इलेक्ट्रोड हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ये है वे। अब मुझे जो आपको बताना है कि ये स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या होता है, इसको मुझे डिस्कस करना है। अभी तक जो मैंने आपको बताया उसमें अगर कोई दिक्कत की बात है तो देखो, हम अभी डिस्कस कर रहे थे कि स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या होता है। अब हम पहले एक बार स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड देख लेते हैं क्या है। बहुत ज्यादा इसमें दिमाग लगाने की जगह ई सेल में दिमाग लगाना, लेकिन फिर भी एक बार को पढ़ना तो पड़ेगा ही हमें। ये क्या है, जल्दी से इसको करके फिर हम मेन बात पर आते हैं। इसको कहते हैं हम रेफरेंस इलेक्ट्रोड, जो कि हम अपनी तरफ से मान लेते हैं कि इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जीरो है और इसे रेफरेंस इलेक्ट्रोड का नाम देते हैं। ये एक स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड भी कहलाता है और इसको हम स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड भी कहते हैं। Standard hydrogen electrode S H E, capital में लिखना है, स्मॉल में मत लिख देना इसको। तो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या है? हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एक प्राइमरी स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड कहलाता है, जिसमें हम क्या करते हैं, एक प्लेटिनम वायर या प्लेटिनम स्ट्रिप लेते हैं और एक प्लेटिनम ब्लैक होता है, उससे इसकी कोटिंग की जाती है इनर्ट बनाने के लिए और हाइड्रोजन को एब्जॉर्ब करने के लिए। ये स्ट्रिप होती है इसमें। फिर इसको हम ग्लास ट्यूब में कवर करते हैं और फिर ग्लास ट्यूब में रखने के बाद इसको मरकरी में डिप करते हैं। मरकरी में डिप करने के बाद हम इसको कनेक्ट करते हैं किसी एसिड से।
मैं अभी इसका डायग्राम दिखाऊंगा तब आपको पता चलेगा, अभी फिलहाल तो जस्ट आप ये देखो। तो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहते किसको हैं ये मैं आपको बता रहा हूं पहले। हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एक प्राइमरी स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड है, एक प्लेटिनम स्ट्रिप होती है, उसमें कोटिंग करे रखते हैं ताकि हाइड्रोजन एब्जॉर्ब हो जाए और रिएक्शन कर ले। हाइड्रोजन एब्जॉर्ब होने के बाद, अभी मैं मैकेनिज्म इसका करूंगा डिस्कस। एक प्लेटिनम वायर जो होगा, हम इस प्लेटिनम स्ट्रिप के साथ वेल्ड कर देते हैं, इसको ट्यूब में कवर कर देते हैं और इस ट्यूब के साथ प्लेटिनम वायर एक वेल्ड कर दिया जाता है, इसको सील्ड कर दिया जाता है यहाँ से ताकि लीकेज नहीं हो। और पूरी तरह से सील करने के बाद इसमें हाइड्रोजन फिर पास की जाती है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि सर्किट हम इसका वोल्टमीटर से जाकर के कनेक्ट कर सकें। यहां हम नीचे इसमें एसिड में इसको डिप करेंगे। प्लेटिनम का जो मेटल है इसको हम वन मोलर HCl में डिप करके रखेंगे। वन मोलर क्यों? क्योंकि स्टैंडर्ड हमें करना है। ये जो प्लेटिनम स्ट्रिप है it is placed in HCl solution. जो HCl solution है वो H positive देगा। कितना होना चाहिए? वन मोलर होना चाहिए। बिल्कुल प्योर हाइड्रोजन जो है हम इसमें से पास करेंगे। प्योर हाइड्रोजन पास करने पर अब ये जो केमिकल रिएक्शन हुआ है इसकी बात मैं मेन कर रहा था, यहाँ फोकस की जरूरत है आप लोगों को। ये रिएक्शन की मैं बात, इस केमिकल रिएक्शन में हमें क्या सोचना है, या H2 लिया, ये जो H2 पास किया इस ट्यूब में से, अभी मैं डायग्राम दिखाऊंगा, तो ये HCl के कांटेक्ट में आएगा। किसके कांटेक्ट में आएगा? H positive के कांटेक्ट में आएगा। ये H positive कहां से आया? HCl से आया। यही काम हम पहले कर रहे थे, रिकॉल करो, जिंक होता था, इस जिंक मेटल को किसमें रखते थे? जिंक टू पॉजिटिव में रखते थे। ये कांटेक्ट में आते थे, इंटरकन्वर्टेबल होते थे। जिंक अपने इलेक्ट्रॉन यहीं छोड़कर चला जाएगा, यहाँ जिंक टू पॉजिटिव में आ गया तो ये नेगेटिव हो गई। या दूसरा एक वे क्या था, जिंक टू पॉजिटिव अपने इलेक्ट्रॉन कहीं से बाहर से लेकर के जिंक मेटल में कन्वर्ट हो जाए। यही काम यहाँ हुआ, जो H2 है, H2 gas के फॉर्म में है, और ये H2 gas कहाँ, प्लेटिनम वायर, प्लेटिनम प्लेट जो थी उसमें प्लेटिनम ब्लैक पर एब्जॉर्ब हो गई है, फिर वहां उस, उसके कांटेक्ट में आया H positive, H2 and H positive contact में है, जैसे zinc and zinc two positive contact में था। दोनों तरफ ये चल सकते हैं, H2 से H positive भी हम बना सकते हैं, डेफिनेटली बैलेंस करेंगे। बस इतना सोचना है कि ये H कहां से आया, ये HCl से आया।
ये जो HCl से आया H पॉजिटिव, ये तो ऑक्सीडेशन होगा, और जब H पॉजिटिव एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो H2 वापस बन जाएगा, ये रिडक्शन होगा। ये आर्बिट्रेरीली हमने जीरो मान लिया E, बस इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हमने जीरो मान लिया, ये है स्टैंडर्ड इसका। हमें नहीं पता होगा, कुछ ना कुछ जरूर होगा, क्या होगा अब हमें, हम तो अपने हिसाब से स्केल बनाना चाह रहे हैं, हम अपने हिसाब से चीजों को स्टैंडर्डाइज करना चाह रहे हैं। हमने एक स्टैंडर्ड बना लिया कि हम इस हाइड्रोजन, ये वाला जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है इसको वन एटमो, क्योंकि अब ये हाइड्रोजन गैस आ गई ना, तो अब मुझे कॉन्सेंट्रेशन के साथ साथ, भाई ठीक है ये तो वन मोलर कॉन्सेंट्रेशन ले लिया, लेकिन जो H2 है वो तो गैस है, गैस का कॉन्सेंट्रेशन की जगह मुझे प्रेशर यूज करना पड़ेगा। वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर हम यूज करेंगे इसको, ये वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर इसको यूज किया जाना जो इसके साथ कांटेक्ट में रहेगा। तो ये भी स्टैंडर्डाइजेशन का एक पार्ट है। ये सारा कुछ मान लिया गया कि इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है जीरो। ये बात अपनी तरफ से आर्बिट्रेरीली मान ली गई स्टैंडर्ड करने में। The standard hydrogen electrode potential is fixed as zero. Cathode पर रिडक्शन होगा, एनोड पर ऑक्सीडेशन होगा। अगर हम कभी इसको ये वाले इक्वेशन को यूज मेटल पे डिपेंड करता है ना कि मेटल हम कौन सा ले रहे हैं, इस H2 को हमें राइट हैंड पर रखना पड़ रहा है, लेफ्ट हैंड पर रखना पड़ रहा है। अगर हमें इसे रखना पड़ रहा है लेफ्ट हैंड पर तब एनोड कंसीडर किया जाएगा ये, और अगर हमें इसे रखना पड़ रहा है राइट हैंड पर, मेटल पर डिपेंड करेगा, मेटल के रेस्पेक्ट में। वो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के हाइड्रोजन से ऊपर रखे हुए हैं, हाइड्रोजन से नीचे रखे हुए हैं, यहीं से बनाई गई है वो सारी। तो स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड अगर कैथोड है तो ये इक्वेशन होगा, इसके लिए भी जीरो है, इसके लिए भी जीरो है, दोनों ये बराबर होते हैं नेगेटिव साइन के साथ। ये पढ़ा है अभी आपने, E oxidation is equal to E reduction, minus रख देते हैं तो एक का जीरो माना तो दूसरे का तो खुद ही जीरो हो जाएगा। हम मोलैरिटी वन लेकर के चलेंगे इसकी, और ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। Platinum foil is used in standard hydrogen electrode because it is very good absorber of hydrogen gas. ये जो हमने यहाँ पर एक प्लेटिनम का वायर के साथ फॉइल यूज किया था, ये क्योंकि हाइड्रोजन को एब्जॉर्ब कर लेती है अपने सरफेस पर, आपने पढ़ा भी होगा, एल्कीन वाले रिएक्शन पढ़े होंगे कहीं प्लस वन में, alkene plus H two in presence of platinum. तो प्लेटिनम के सरफेस पर ये H2 absorb हो जाता है, फिर एल्कीन इससे रिएक्शन करता है, वो एक अलग बात है। वहाँ तो हम कैटलिस्ट की तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं, यहाँ भी ये हाइड्रोजन एब्जॉर्ब्ड रहता है, सरफेस पर एब्जॉर्ब्ड रहेगा, और ये एब्जॉर्ब होने के बाद जब H positive के कांटेक्ट में आएगा तब सरफेस पर रिएक्शन ये होगा, H positive H2 and H2 H positive में इंटरकन्वर्टेबल रहे। अब ये H देगा या लेगा ये इस बात पर भी डिपेंड करेगा कि हम इसके साथ कौन सा मेटल कनेक्ट कर रहे हैं। तो ये तीन पॉइंट हैं जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के आपको सोचने होंगे। अब अगर हम इसके डायग्राम की बात करते हैं कि स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या होता है, एक ये फिक्स इलेक्ट्रोड होता है, उसको हम इस तरह रिप्रेजेंट कर पाएँगे। ये इलेक्ट्रोड होगा, ये इलेक्ट्रोड में एक ट्यूब ली हमने, इसको सील्ड किया पूरी तरह से, हाइड्रोजन पास की, हाइड्रोजन वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर पास करोगे, ये कवर्ड होगी, यहाँ पर वायर प्लेटिनम और कोटिंग होगी इसमें प्लेटिनम ब्लैक की, प्लेटिनम फॉयल, प्लेटिनम ब्लैक जो होगा वो कोटेड होगा। ये जब कांटेक्ट में आएगा H positive के, ये H positive platinum के कांटेक्ट में आने पर क्या करेगा, H2 produce करेगा। H2 and H positive में इक्विलिब्रियम, यहाँ पर जो एक हम वोल्ट मीटर अप्लाई करेंगे उससे डिटेक्ट हो जाए। सपोज करते हैं हमने कोई मेटल लिया, यहाँ मेटल को डिप करके रखा किसी सोल्यूशन में, वोल्ट मीटर की रीडिंग ये तो जीरो मान रखा है, जीरो मान रखा है तो इसकी हम कैलकुलेट कर पाएँगे। अब ये जो मेटल रॉड है ये नेगेटिव आ रही है या पॉजिटिव आ रही है, इस पर ये सारा का सारा डिपेंड करना पड़ेगा। ठीक हो गई बात ये, यहाँ तक आपको ये पहले डायग्राम ये बना लो, फिर उसके बाद मैं आपको आगे प्रोसीड कर। जो सरफेस पर रिएक्शन होना पॉसिबल है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ ये प्लेटिनम है, ये स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड को शो किया गया, हाइड्रोजन यहाँ पर पास की गई वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर, ये प्लेटिनम वायर है, प्लेटिनम इलेक्ट्रोड, ये हाइड्रोजन का आउटलेट होगा। जब यहाँ H positive इसके कांटेक्ट में आएगा, H positive यहाँ पर आ गया, इलेक्ट्रॉन ले लिया इसने, इलेक्ट्रॉन लिया तो H2 बना, H2 बना तो ये एस्केप कर गया।
दोनों डायरेक्शन में ये चल सकते हैं। H पॉजिटिव लिया इसने, इलेक्ट्रॉन लिया, इलेक्ट्रॉन लेकर H2 में कन्वर्ट हो गया। हाफ रिएक्शन ये शो किया गया इसको देखो, H पॉजिटिव। अब हमें कौन से वाले रिएक्शन की जरूरत होती है? रिडक्शन वाले ही की जरूरत होती है। Two H positive aqueous solution है, कहां से आया ये H? HCl से आया, इलेक्ट्रॉन लिए इसने, H2 में कन्वर्ट हो गया। ये हम ओवरऑल रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं, यानी ये कि इसका माइक्रोस्कोपिक व्यू दिखाया गया है, वो मैं आपको बता भी चुका, इक्वेशन तो आपको डिस्कस की है। स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड शो किया गया। अब जो डिटर्मिनेशन करते हैं हम, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का डिटर्मिनेशन मुझे करना है। अब एग्जाम्पल के लिए आपको एक सेल डायग्राम, ये इसका मीनिंग पता होना चाहिए। अब ये मैं सेल का हर बार डायग्राम नहीं बनाऊंगा, ये लिखूंगा पूरा। ये सॉल्ट ब्रिज है, रिकॉल कराता हूं आपको पिछली क्लास का। इसको सॉल्ट ब्रिज बोला गया है। ये जिंक जिंक टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो रहा है, लेफ्ट हैंड पे लिखा जाएगा। H पॉजिटिव H2 में कन्वर्ट हो रहा है, राइट हैंड पर ही लिखना है इसको। अगर कभी H2 to H पॉजिटिव है तब मैं इसे लेफ्ट पर लिखूंगा ना। फिर यहां कोई और इसके कंपैरिजन में मेटल ऐसा आएगा जिसमें मेटल की रॉड पर चार्ज पॉजिटिव होगा। फिलहाल तो ये H पॉजिटिव से H2 राइट हैंड पर लिखा जा रहा है। तो अब जब पूरा डायग्राम मैं बना लेता हूं, इस पूरे डायग्राम में मुझे इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या करना होगा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल चेक करना होगा। यहां मैंने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल चेक कर लिया, ये लिया, ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड लिया, इसका मैंने जीरो मान रखा है, ये वैल्यू वोल्ट मीटर में आ गई मेरी, एक्स आ गई। E cell will be equal to E right minus E left. यहां से मैं इसका पता कर सकता हूं, ये वोल्ट मीटर से मैंने वैल्यू ले ली, जो भी मेटल है अलग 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 मेटल रख करके हाइड्रोजन का हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो E right minus E left जब हम रखते हैं तो ये वैल्यू जो आती है हमारी, यहां जो वैल्यू आती है सेल की जो वैल्यू आती है, ये कितनी आती है? ये वैल्यू आती है 0.76। ये पूरे सेल की वैल्यू आती है इस वोल्ट मीटर में। देखो, समझो इसको, बात को। ये वोल्ट मीटर रख रखा है मैंने, ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, अब मैं पूरा नहीं बना रहा हूं, बस हाइड्रोजन लिख रहा हूं। यहाँ हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड है जिसको मैंने जीरो मान रखा है। ये वैल्यू मैंने जिंक की रखी यहाँ, ये सेल बनाया गया, ये जिंक लिया, वोल्ट मीटर में वैल्यू आई 0.76, तो जिंक के लिए कितनी आएगी वैल्यू? अभी आपको बताया जा रहा था E cell is equal to E right minus E left will be equal to right कितना है जीरो माइनस ई लेफ्ट मुझे निकालना है जिंक के लिए EMF. ई सेल कितना आया है 0.76। That means E for zinc कितना आ जाएगा? ये वैल्यू आ जाएगी माइनस जीरो पॉइंट सेवन सिक्स, ये वैल्यू आ जानी चाहिए। समझ आ गई बात? यही बात जब हम कॉपर के लिए चेक करते हैं, कॉपर तो हाइड्रोजन को मुझे रखना पड़ता है लेफ्ट पर, H two gas two H positive, salt bridge copper two positive giving you copper metal. इसके लिए जब मैं सेटअप रखता हूं पूरा तो H2 रखा जाएगा इधर एंड कॉपर मेटल इधर रखा जाएगा। इसमें वोल्ट मीटर में जो वैल्यू आती है V is equal to, practically करने पर 0.34 वोल्ट आती है वैल्यू। ई राइट, ये राइट है, minus E left zero is equal to 0.34, तो ई नॉट, और डेफिनेटली ये रिडक्शन की बात हो रही है, will be equal to 0.34। क्यों? क्योंकि ये वैल्यू आ गई हमारी zero, E right minus E left is equal to zero, तो ई राइट मतलब E copper two positive to copper metal is equal to 0.34 volt, ये वैल्यू हमें देनी चाहिए।
ये EMF सेल का हम कैलकुलेट कर सकते हैं इस तरह से। अब कोई, अब, अब अगर मान लो मैं बीच में से हाइड्रोजन हटा देता हूं, ये दो वैल्यूज ध्यान रखो, एक ये वैल्यू आ गई, एक ये वैल्यू, 0.76 वैल्यू है, एक वैल्यू है 0.34 वोल्ट। अब मैं क्या करता हूं, हाइड्रोजन बीच से हटा देता हूं। अब मैं यहां पर रखता हूं एक जिंक मेटल, इस जिंक को डिप करता हूं जिंक सल्फेट में। दूसरा मैं रखता हूं यहां कॉपर मेटल, इस कॉपर मेटल को डिसॉल्व डिप करता हूं सी यू एस ओ फोर में। इसकी वैल्यू अब मुझे पता है जो मैं कैलकुलेट कर चुका 0.34 हाइड्रोजन स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड रखते हुए कैलकुलेट कर चुका हूं, ये वैल्यू होती है इसकी। स्टैंडर्ड कंडीशन की बात हो रही है, वन मोलर कॉन्सेंट्रेशन की बात हो रही है, टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस रखा है तो बात हो रही है। कॉपर के लिए ये वैल्यू है, जिंक के लिए ये वैल्यू निकाल ली जाएगी। जिंक के लिए क्या वैल्यू आ जाएगी ये अभी थोड़ी देर पहले जो हमने हाइड्रोजन के साथ कैलकुलेट करके निकाला था वो आ गया था minus zero point seven six volt. अब मैं पूरे सेल के लिए बिना प्रैक्टिकल किए कैलकुलेट कर सकता हूं। पूरे सेल के लिए बिना प्रैक्टिकल किए कैलकुलेट करूंगा तो कितना आएगा, ई राइट, यहां मैंने अब वोल्ट मीटर लगाया, वोल्ट मीटर में कितनी वैल्यू आएगी ये हमें गिवन नहीं है, तो ये ई सेल है will be equal to E right minus E left. E right कितना है, 0.34 वोल्ट माइनस ई लेफ्ट कितना है, माइनस, माइनस 0.7। ये वैल्यू कितनी आ गई टोटल, ई सेल के बराबर। ये हम कभी किन्हीं भी मेटल के लिए ये वैल्यूज गिवन होती हैं, और ये वैल्यूज आई कहां से, ये मैंने आपको बता दिया। हर बार हम हाइड्रोजन स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड रखते हुए ये एक पूरा डेटा बना लेते हैं, पूरी एक लिस्ट बना लेते हैं। वही इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है हमारी। इस इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से डेटा उठाकर हम किन्हीं भी दो अननोन मेटल्स का, जिन जो मेटल्स हैं हमें गिवन है, उनका जो कनेक्शन करने के बाद जो वोल्ट मीटर में वैल्यू आएगी वो वैल्यू हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, यानी कैलकुलेट कर सकते हैं। गैल्वेनिक सेल के लिए, डेनियल सेल के लिए, कॉपर एंड जिंक क्योंकि कॉमन है, यहीं से हमने शुरुआत की, सारे एग्जाम्पल इसी से लेके चल रहे हैं। लेकिन ये मेटल चेंज होगा तो ये वैल्यू चेंज होगी, ये वाली, ये वाला मेटल चेंज होगा, यहाँ तो हाइड्रोजन है तो जीरो ही होगा, लेकिन अगर कॉपर की जगह कोई और होगा तो ये वैल्यू चेंज होगी। तो मैं अब इसको जो बात मैंने बताई है वो आगे प्रोसीड कर रहा हूं, आपको दिखा रहा हूं। ये एनोड है, ये कैथोड है। जब हम यहां जिंक के साथ इसे रखते हैं तो हाइड्रोजन होता है एक कैथोड। EMF सेल का जो कैलकुलेट किया जाता है, प्रैक्टिकली आएगी ये वैल्यू, ये वैल्यू आ जाती है 0.76 और 0.76 वैल्यू आई तो मैं ई सेल हाइड्रोजन का तो जीरो रखकर इस जिंक का मैं निकाल पाऊंगा, क्योंकि ये तो ई सेल आई है वैल्यू, प्रैक्टिकली आई है, तो जिंक के लिए क्या आ जाएगी, यानी ई राइट क्या है, ई नॉट रिडक्शन है, ध्यान रहे, मतलब ई नॉट रिडक्शन मतलब किससे किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं हम, जिंक से, यहां ध्यान दो, जिंक टू पॉजिटिव में कन्वर्ट कर रहे हैं, भले ही हो रहा ऑक्सीडेशन है इस पर। यहां हमने जो लिखा है वो रिडक्शन पोटेंशियल लिखा है, स्टैंडर्ड की कंडीशन की बात हुई थी ना अभी, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हमेशा लिया जाता है, होता लेफ्ट इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीडेशन है, लेकिन ये वैल्यू हमें रिडक्शन पोटेंशियल रखनी है। ये E right minus E left हो गया, ये वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वोल्ट में होगी। अब बी पार्ट अगर मैं ये हटा के यहाँ से कॉपर रखता हूँ तो अब इसे मुझे एनोड हाइड्रोजन को लेना होगा, इसको कैथोड लेना होगा। ये वैल्यूज जब मैं रखता हूँ तो पॉजिटिव वैल्यू आई और नेट मिला करके इनका अंतर किया जा सकता है। अब आता हूं मैं EMF पर, डेफिनेशन पर। पता तो चली गई भाई यही तो EMF है। What is EMF? EMF is cell for cell. E right minus E left, standard electrode potential, दो अलग अलग हाफ सेल्स के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का अंतर, E right minus E left, E reduction, E cathode minus E anode, आप ऐसे बोल दो।
राइट में कौन है? कैथोड है। लेफ्ट में कौन है? एनोड है। E right minus E left बोला जाएगा कि ये ELECTROMOTIVE FORCE है, EMF है सेल का। ई सेल से हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे डिफाइन करें? Difference between electrode potential of half cells. अब डिफरेंस बोलने में हाफ सेल के कंफ्यूजन है, लेफ्ट में से राइट या राइट में से लेफ्ट, राइट में से लेफ्ट घटाना है हमेशा। हम डायरेक्ट मेजरमेंट कर सकते हैं प्रैक्टिकली इसका वोल्ट मीटर से, वोल्ट में एक्सप्रेस की जाएगी वैल्यू हमेशा। और ये जो EMF है, due to the EMF, the electron flow from electrode of lower reduction potential to higher reduction potential. Reduction potential lower होगा मतलब इलेक्ट्रॉन लूज करने की टेंडेंसी ज्यादा होगी। इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहां से होगा? लोअर रिडक्शन पोटेंशियल से हायर रिडक्शन पोटेंशियल की तरफ होगा। एनोड से कैथोड की तरफ होता है, जिंक से कॉपर की तरफ तो ही चले थे इलेक्ट्रॉन। जिंक पे चार्ज क्या आ गया था? नेगेटिव आ गया था ना। जिंक रॉड पर क्या चार्ज आया था? नेगेटिव आया था। कॉपर की रॉड पर क्या चार्ज आया था? पॉजिटिव। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल अभी हमने कैलकुलेट भी किया था, इसका कितना? Minus zero point seven six volt आया था। इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल इंडिविजुअल का कितना आया था? ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट आया था। तो ये हायर है, ये लोअर है। लोअर से हायर की तरफ चलेंगे इलेक्ट्रॉन, माइनस से प्लस की तरफ को इलेक्ट्रॉन चलेंगे। तो EMF क्या है? EMF है E right minus E left, E cathode minus E anode. ध्यान रहे, स्मरण रहे कि E cathode and E anode दोनों रिडक्शन पोटेंशियल लेने हैं। याद रहे, ध्यान रहे, मेमोरी में रहे आपके ये बात, कंफ्यूजन नहीं करना इसमें। E right minus E left, E cathode minus E anode, E reduction potential of cathode minus E reduction potential of anode. Reduction reduction, बस। यहां कंफ्यूजन लगता है कि हम E cathode minus E anode तो याद रखते हैं, लेकिन ई एनोड की वो वैल्यू लिख देते हैं जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल की होती है। स्टैंडर्ड वैल्यू ली जाएगी तो रिडक्शन पोटेंशियल की ही ली जाएगी हमेशा। ये फॉर्मूला मेन याद रखने लायक है।
जो स्पॉन्टेनियसली वर्क करने वाले सेल हैं उनके लिए EMF की वैल्यू पॉजिटिव होगी। फर्दर काम की बात, ये फर्दर काम की बात। For a cell reaction to occur spontaneously, EMF is positive. खुद से इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होगा जिसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी, उसके लिए EMF पॉजिटिव होगा। जिसके लिए EMF नेगेटिव है उसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं होने लग रही है, यानी वो डायरेक्शन जो हम सोच रहे हैं उसमें बाहर से इलेक्ट्रिसिटी पंप करनी पड़ेगी, यानी रिवर्स करने पड़ेंगे सारे रिएक्शन। पॉजिटिव होने के लिए मैं क्या लिखूँगा यहाँ, ई कैथोड बड़ा होना चाहिए ना ई एनोड से, होंगे तो रिडक्शन पोटेंशियल ही। अगर ये बड़ा ये बड़ी वैल्यू है, ये छोटी वैल्यू है, तब भी तो पॉजिटिव आएगा। तो सेल रिएक्शन को कैरी कराने के लिए एनोड से कैथोड की तरफ इलेक्ट्रॉन को दौड़ाने के लिए क्या होना चाहिए, EMF ऑफ सेल पॉजिटिव होना चाहिए। कब होगा EMF सेल पॉजिटिव? जब ई कैथोड बड़ा होगा, पॉजिटिव वैल्यू की बात हो रही है, in comparison of E anode, तब ये वैल्यू पॉजिटिव आ सकती है, अदरवाइज ये वैल्यू पॉजिटिव नहीं आएगी। एक बात ये हो गई। तो हमने अभी ये एक जो सेल किया था इसके लिए अभी डेटा मैंने निकाल के बता दिया आपको कि किस तरह से आ गया। जैसे हम कोई भी सेल कर सकते हैं इसके साथ, इस पर्टिकुलर फार्मूला के साथ, राइट हैंड पर जो भी है, लेफ्ट हैंड पर जो भी। ये वैल्यूज आई कहाँ से हमारे पास? स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड एज्यूम करके, मान करके हमने रखा, तो ये वैल्यूज हमारी है। अब मैं तेजी से एक एक पॉइंट बता रहा हूं। जैसे गैल्वेनिक सेल लिया हमने, कोई गैल्वेनिक सेल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है, क्या करता है ये? इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये कन्वर्ट कर दिया हमने, एक पार्ट लिया, दूसरा पार्ट लिया, हाफ रिएक्शन, ये रिडक्शन, ये ऑक्सीडेशन, ओवरऑल रिएक्शन भी हम लिख सकते हैं, सेल रिएक्शन भी लिख सकते हैं, और सिंपल सी बात है। स्टैंडर्ड नोटेशन अगर मुझे लिखनी है तो स्टैंडर्ड शॉर्ट हैंड नोटेशन ये कुछ लिखनी है। अब EMF ऑफ सेल क्या लिखूँगा मैं? E right minus E left.
वैल्यूज अभी थोड़ी देर पहले जो निकाली थी और बताई थी वो ये हम लिख सकते हैं 0.34 वोल्ट माइनस माइनस 0.76, तो, तो ये टोटल वोल्ट आ जाएगा। अभी आपको सॉल्व करके बताया ये मैंने। तो ये सॉल्व करने के बाद जो हमारी वैल्यू आती है इस गैल्वेनिक सेल के लिए जिसमें एक इलेक्ट्रोड जिंक है और दूसरा इलेक्ट्रोड कॉपर है, उसके लिए ये वैल्यू आ जाती है। क्या मतलब है ई पोटेंशियल ऑफ सेल का, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल या EMF ऑफ सेल या ई सेल का क्या मतलब? इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉन कितना पावर के साथ पंप हो रहे हैं, कितना इजीली पंप हो रहे हैं। किसी एक एनोड से कैथोड की तरफ इलेक्ट्रॉन किस ईज के साथ रन हो रहे हैं, ये वैल्यू, ये न्यूमेरिकल वैल्यू ये बताती है। ये न्यूमेरिकल वैल्यू क्या बताती है? ये न्यूमेरिकल वैल्यू बताती है जितनी वैल्यू ये ज्यादा होगी उतना इलेक्ट्रॉन दौड़ के भागेगा तेजी से यहां से नेगेटिव इलेक्ट्रोड से एनोड से कैथोड की तरफ, उतना इजीली ये जाएगा, उतना खुशी खुशी जाएगा। और अगर मान लो ये 0.1 वोल्ट है, 0.01 वोल्ट है ये अंतर, तो, तो जाएगा, रुक जाएगा, यहाँ खड़ा होकर इधर उधर देखेगा, कोई आ तो नहीं रहा है पीछे, फिर इधर जाएगा, फिर ये देखेगा, तो थोड़ा सा गड़बड़ रहेगा मामला। इजीनेस नहीं है, इच्छा नहीं है इसके जाने की। ये वैल्यू क्या बताती है? EMF ऑफ सेल, कितना आसानी से, कितनी मुश्किल से कोई इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड की तरफ रन करता है, ये वैल्यू ये प्रेडिक्ट करती है। ये वैल्यू अगर नेगेटिव में है तो इसका मतलब है नहीं फ्लो होगा इलेक्ट्रॉन का। समझ लगती है बात ये? चलो आगे देखते हैं हम इसमें, इसी बात को आगे अगर प्रोसीड करते हैं। गैल्वेनिक सेल को वोल्टिक सेल भी कहते हैं, ये तो पुरानी बात हो गई। Cell potential is a measurement of how well a cell reaction can push और pull electron through a circuit. जो बात मैं अभी बता रहा था, इलेक्ट्रॉन कितनी इच्छा है इसकी एनोड से कैथोड की तरफ जाने की, और जब ये एनोड से कैथोड की तरफ रन करेगा, पॉजिटिव वैल्यू इंडिकेट करती है कि ये स्पॉन्टेनियस है रिएक्शन, और ये वैल्यू अगर नेगेटिव आ जाती है तो इसका मतलब है कि ये नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है।
जो रिडक्शन होगा वो कहाँ होगा? हायर पर। लोअर से हायर की तरफ को इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है। लोअर रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू से हायर रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यू की तरफ हमें मूवमेंट करना होता है इलेक्ट्रॉन का। अभी हम कर चुके हैं ये काम। जिंक रॉड ली थी एक, एक कॉपर लिया था, कॉपर सल्फेट को डिप किया था, कॉपर सल्फेट में डिप किया था, जिंक सल्फेट में minus zero point seven six value थी रिडक्शन पोटेंशियल की, plus three zero point three four volt value थी। कम से ज्यादा की तरफ फ्लो होता है इलेक्ट्रॉन्स का। अब हम इसमें ये भी देखते हैं जो चार्जेस का मूवमेंट हो रहा है वो किस तरह से हो रहा है। जो हम वोल्ट की बात करते हैं, वोल्ट क्या चीज है? जो वन वोल्ट होता है वो एक जूल पर कूलम्ब से रिलेटेड होता है। यानी अगर मैं एक पर्टिकुलर सर्किट में इस तरह से इलेक्ट्रॉन रन करता हूं कि उसमें एक कूलम्ब चार्ज का मूवमेंट हो और वन जूल एनर्जी से हो, तो ये जो डिफरेंस ऑफ पोटेंशियल कहलाएगा ये वन वोल्ट कहलाएगा। ये पोटेंशियल की एक यूनिट हो गई या पोटेंशियल डिफरेंस की यूनिट हो गई वोल्ट जो है। हम इसे रिप्रेजेंट किस तरह से करेंगे? हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे कुछ इस तरह से। Unit of potential is volt and charge की कूलम। वही पुरानी बात, जैसे आप इलेक्ट्रॉन पर चार्ज बताते हो, एक पर बताते हो तो एक मोल पर भी बता सकते हो। एक पर जितना चार्ज होगा 1.6 point six into ten to the raise minus nineteen coulomb, बड़ा छोटा चार्ज है ये। वन मोल पर निकालना है तो इसे 6.02 into ten to the raise twenty three से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये वन मोल इलेक्ट्रॉन पर चार्ज आ जाएगा। वन मोल इलेक्ट्रॉन पर अगर हम चार्ज निकालते हैं तो वन मोल के चार्ज को हम वन फैराडे बोलते हैं।
एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज तो हम कैसे मेजरमेंट करेंगे, बड़ा मुश्किल काम है, इतना छोटा तो नहीं हो पाएगा, लेकिन हम वन मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज तो कर ही सकते हैं। तो अगर मैं जिंक लेता हूं वन मोल, तो ये दो मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर रहा है। जेड एन टू पॉजिटिव बना प्लस टू इलेक्ट्रॉन, इसका वन मोल लेता हूं तो दो मोल इलेक्ट्रॉन, तो दो फैराडे चार्ज इसने प्रोड्यूस किया है। एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज हम अगर टोटल कुलम में करते हैं, एक मोल का चार्ज कुलम में करते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज 1.6 point six into ten minus nineteen coulomb, एक मोल एवोगेड्रो नंबर से हम इसे मल्टीप्लाई करके वन मोल का निकाल लेंगे। तो ये इसको कहा जाता है फैराडे कांस्टेंट। फैराडे कांस्टेंट क्या चीज है? फैराडे कांस्टेंट एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, जो कि आता है nine six five zero zero. Exact value और भी है, फोर एट करके है, यहाँ पर फोर्टी एट होता है ये, लेकिन चलो राउंड ऑफ करके लिखी गई वैल्यू है ये। ये रिलेशन है फैराडे का एंड कुलम का, जो आपको पता होना चाहिए। अब इसका रिलेशन एक हम फर्दर थर्मोडायनेमिक पैरामीटर जिसे हम डेल्टा जी कहते हैं, इससे भी कर सकते हैं। एक फ्री एनर्जी होती है, अगर आपको याद हो कभी थर्मोडायनेमिक्स में आपने पढ़ा होगा, इसको हम कहते हैं फ्री एनर्जी। इतना तो सबको पता ही होता है कि फ्री एनर्जी की वैल्यू अगर नेगेटिव आ जाती है, कोई एनर्जी है, ये किसी टाइप की एनर्जी है, किसी प्रोसेस के लिए ये वैल्यू अगर नेगेटिव आ जाती है तो ये प्रोसेस स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है। लेकिन अगर किसी प्रोसेस के लिए ये वैल्यू पॉजिटिव आती है, थर्मोडायनेमिक्स मैं रिकॉल कराता हूँ, थोड़े से पैरामीटर्स याद करोगे तो आ जाएंगे। डेल्टा एच होता था एक change in enthalpy, delta S होता था प्लस वन में पढ़ते थे, change in entropy, change in free energy, delta G. तो जो फाइनली डिसाइड करने वाला पैरामीटर है वो पैरामीटर है डेल्टा जी। ना अकेले हम डेल्टा एच से डिसाइड कर सकते स्पॉन्टेनिटी किसी केमिकल रिएक्शन की। हम कैसे बताएंगे कि ये रिएक्शन खुद से हो जाएगा, स्पॉन्टेनियस होगा कि नहीं होगा? कौन बताता है इस बात को? इस बात को बताता है डेल्टा जी। अगर किसी प्रोसेस के लिए, किसी रिएक्शन के लिए डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव आ जाती है, तब हम बोलते हैं कि ये प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होता है। एक रिलेशन कैलकुलेट किया गया इस EMF OF CELL में, ई ऑफ सेल में, डेफिनेटली स्टैंडर्ड की बात हो रही है, और डेल्टा जी में, गिब्स फ्री एनर्जी कहते हैं इसको, थर्मोडायनेमिक पैरामीटर है ये।
ये रिलेशन जो बताया गया था वो ये था, डेल्टा जी यानी गिब्स फ्री एनर्जी चेंज किसी गिवन रिएक्शन के लिए will be equal to minus N number of moles of electron getting transferred multiplied by Faraday, Faraday constant multiplied by E naught of cell. जो भी किसी सेल का ई नॉट है, इस पैरामीटर से, इस पैरामीटर से जितने भी इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए हैं, एन क्या है, number of moles of electron की बात हुई है, गिनती वैसे थोड़ी करेंगे एक दो तीन, एक मोल इलेक्ट्रॉन हुए हैं सपोज करते हैं, ये वन आ जाएगा। फैराडे ये हो गए, फैराडे की वैल्यू रखी जाएगी, फैराडे कांस्टेंट जो भी लिखा है ये लिखा है सामने। तो डेल्टा जी कैलकुलेट करने का ये तरीका। गिब्स फ्री एनर्जी क्या चीज है, एक थर्मोडायनेमिक पैरामीटर जिससे क्या पता चलता है, किसी प्रोसेस की स्पॉन्टेनिटी पता चल जाती है। तो हम थर्मोडायनेमिक्स से अगर हमें डेल्टा जी गिवन है तो किसी सेल के लिए हम ई नॉट निकाल सकते हैं। ये थर्मोडायनेमिक्स कहां से आएगा हमारे पास, डेल्टा एच से आएगा, डेल्टा एस से आएगा, टी से आएगा टेम्परेचर। एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर डेल्टा एस डेल्टा एच अगर मुझे पता है तो डेल्टा जी पता चल जाएगा, डेल्टा जी पता चल जाएगा तो किसी अननोन सेल का ई पता चल जाएगा। तो ये एक रिलेशन है जो कि किया जा सकता है किसी भी सेल के ये डिसाइड करने में कि इस सेल के लिए डेल्टा ई की वैल्यू यानी गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू क्या होती है। We can combine the standard cell potential E naught and Faraday constant to give equation for G naught, Gibbs free energy. Value negative मतलब स्पॉन्टेनियस। ये relation delta G naught will be equal to NEF, इनके ये मीनिंग्स हैं जो अभी आपको मैंने ये बताया। तो ये एक पार्ट हमने किया इसका, आज इतना रखेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम नर्नेस्ट इक्वेशन करेंगे। जब हम नर्नेस्ट इक्वेशन हो जाती है तो मेन ELECTROCHEMISTRY की थ्योरी हो जाती है। फिर तो इसके बाद की चीजें एड ऑन एड ऑन है। यानी जो आज का लेक्चर है ये इसमें EMF समझना इंपॉर्टेंट है।
और इसमें दो इलेक्ट्रोड के साथ हम EMF किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, ये प्रैक्टिकली किया जाता है। स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड से वैल्यूज पता की जाती हैं, वो निकालना मैंने बताया आपको। पूरी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज इसी मेथड से बनती है। वो सीरीज जो बन गई उन वैल्यूज को हम किस तरह से रखते हैं। और आगे एक छोटा सा ये रिलेशन बताया गिब्स फ्री एनर्जी का। गिब्स फ्री एनर्जी की वैल्यू कहाँ से पता चलती है? थर्मोडायनेमिक्स से हमें पता चलती है। ये हम ELECTROCHEMISTRY से नहीं निकालते। या अगर हमें EMF, EMF पता है तो हम डेल्टा जी निकाल सकते हैं। किसी सेल का EMF पता है तो डेल्टा जी निकाल लेंगे। लेकिन थर्मोडायनेमिक्स से डेल्टा जी कैलकुलेट करते हुए हम किसी सेल का EMF भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आज के लिए मैं इतना ही रख रहा हूं क्लास के लिए। डाउट वाउट किसी का होगा तो मुझे आप बता।